नमस्कार किसान मित्रों, आपके अपने टेक्निकल Rk Pal चैनल पर सभी किसान मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान मित्रों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो गन्ना रेट को लेकर है, गन्ना भाव को लेकर है। क्योंकि दोस्तों किसान मित्रों, जो कृषि में दोस्तों खर्चा आता है वो दोस्तों बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि जो डीजल हम पिछले रेट जो भाव में खरीदते थे उससे कहीं काफ़ी बढ़ चुका है। खाद में भी रेट तो बढ़ बढ़ोतरी हुई है, बिजली में दोस्तों बिजली बिल में भी बढ़ोतरी हुई है, कृषि यंत्र अगर हम खरीदते हैं तब भी बढ़ोतरी हुई, दवाइयाँ खरीदते हैं तब भी बढ़ोतरी हुई है। तो किसान भाइयों, हमारा जो गन्ना रेट है उसमें भी बढ़ोतरी होनी चाहिए, क्योंकि हम किसान क्या करें, हमें जो भी वस्तु पिछले वर्ष खरीदते थे वह आज काफ़ी रेट बढ़ गए हैं। मेरा गन्ना लगभग तीन वर्षों से वहीं पर अभी भी है, उसमें कोई बढ़ोतरी वृद्धि नहीं हुई है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो को प्लीज़ सपोर्ट करो और इस वीडियो को अन्य अपने दोस्तों को, किसान भाइयों को शेयर करो और कमेंट करो, और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जब हमारा समूह बढ़ेगा यानी काफ़ी लोग होंगे तभी हमारे दोस्तों मांगे पूरी होंगी। तो दोस्तों, जिससे ये वीडियो ऊपर आगे तक पहुँचे और हमारी हमारी बातों को सुना जाए, हमारी बातें वहाँ तक पहुँच सकें, ठीक है। तो किसान मित्रों, मैं आपको बता दूँ कि जब से उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार आई है तब से चार गन्ना सत्र हो चुके हैं। योगी जी ने अपने पहले वर्ष के कार्यकाल में दस रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी की थी। चीनी मिल पेमेंट में भी कोई सुधार नहीं हो पाया है, यानी जैसे पहले पेमेंट होता था वैसे अब भी होता है, ठीक है, तो करती हैं वैसे आज भी करती हैं। और हम अन्य प्रदेश की बात करें तो हरियाणा पिछले सीजन में साढ़े तीन सौ यानी तीन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल था, वहीं की चीनी मिलें इतना साढ़े तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल रेट किसानों को देकर तब भी लाभ कमा रही हैं। और यहाँ हमारा गन्ना जो है तीन सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल का रेट देकर भी वो घाटे में चल रही हैं, ऐसा मिल मालिकों का कहना है। और साथ ही साथ गन्ना पेमेंट लेट भी कर रही हैं। और किसान मित्रों, हरियाणा सरकार का गन्ना रेट यूपी से ज़्यादा ही रहता है। हरियाणा सरकार की चीनी मिलें साढ़े तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से भुगतान किसान करने के बाद भी लाभ में चल रही हैं। योगी जी ने दस रुपये ही गन्ना रेट बढ़ाए हैं। अब सत्र दो हज़ार इक्कीस और बाईस में जो योगी जी का गन्ना रेट बढ़ाने का पांचवा सीजन है, और अगले वर्ष 2022 में जो उत्तर प्रदेश में विधानसभा के चुनाव भी होने वाले हैं और इसी का फ़ायदा किसान उठाना चाह रहे हैं। सरकार से चार सौ रुपये प्रति क्विंटल का भाव करने की भी मांग कर दी है और किसान द्वारा गन्ना मूल्य बढ़ोतरी के लिए मीटिंग भी कर रहे हैं, यानी अपनी गन्ना भाव को लेकर इस समय चर्चा में है। और किसान को सर, किसानों को सरकार चार सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव से भुगतान दिलाने की, क्योंकि किसान किसानों की खेती में खर्च जो आता है वो ज़्यादा हो गया है, सारी चीज़ों पर रेट बढ़ा है तो गन्ना रेट भी बढ़े, जिससे किसानों की आर्थिक स्थिति में कुछ बदलाव देखने को मिले और उत्तर प्रदेश चीनी मिलें गन्ना भुगतान समय से करें। तो किसान भाइयों ने अपनी बातें उत्तर प्रदेश सरकार के समक्ष रखेंगी तो उत्तर प्रदेश सरकार भी किसानों के हित में कुछ न कुछ जरूर करेंगी। मैं आपको बता दूं कि माननीय योगी जी गन्ना रेट मूल्य बढ़ाने के मूड में दिखाई दे रहे हैं। तो अगले सत्र 2021 और 22 में गन्ना मूल्य बढ़ाने की संभावना, गन्ना मूल्य चार सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से हमारा गन्ना भाव होना चाहिए, क्योंकि सभी किसान भाई जानते होंगे कि महंगाई कितनी बढ़ गई है, किसान बहुत ही परेशान है। तो प्लीज़ अपनी मांगों के लिए कमेंट और वीडियो शेयर ज़रूर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। तो मेरा एक आकलन था कि पहले गन्ना भाव क्या था और भारत के अन्य राज्य में उनके भाव की क्या स्थिति है और चीनों मिलों की क्या स्थिति है और सरकार का क्या रुत है। कृपया राजनीति से बिल्कुल इसी से तुलना ना करें, ये किसानों का मुद्दा है। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।